नमस्ते आदाप गुड मॉर्निंग सुपर बात ये हैं न्यूस 21 राजस्थान और आप देख रहे हैं नागोर हेडलाइन्स नागोर हेडलाइन्स के अंतरगत हम देश परदेश के साथ साथ हमारे नागोर जिले के हर गाउन धनी शेतर से जुड़ी हेडलाइन्स लेकर आपके वीच में रोज उपस्तित होते हैं यदि आप अपने शेतर से भी किसी हेडलाइन को इसमें सामिल कराना चाते हैं तो डिस्क्रिप्शन में देगे वाट्सप नंबर का उप्योग कर सकते हैं चलिए शुरू गरते हैं आज की नागोर हेडलाइन देर रात नागोर सब्जी फ्रूट मंडी में लगी आग सोर सर्किट वाना जा रहा है कारण हाउसिंग बोट शेतर में करीब 40 मिनट तक आग की खतरनाक लप्टों का आकास में देखा गया भयावे द्रश्ये फैला काला दुआं दूर दूर तक देखी गई आग की लप्टें नगर परिश्यत अगनी समन वे पुलिस पहुंची मौके पर आग पर पाया काबू परंतु हुआ लाखों का नुक्सान पर्टेक दर्शियों के अनुसार यदि हावा थोड़ी ओर तेज होती तो आजपास के इलाकों में फैल सकती थी आग इसी परकार कर लाड़नू में साला सर नागोर हाईवे पर कोईले से भरे चलते ट्रक में भी लगी आग पर्देश सरकार नेक जारी की नई गाइडलाइन कोरोना के संकर्मन की चेन तोड़ने के लिए उठाया बड़ा कदम अब 17 मही तक मुहमारी रेड अलर्ट जन अनुसासन पकबड़ा रहेगा लागू आवशक समान यता की रणा दूद डेरी सबजे की दुकानों को सुमबार से सुपरवार सुबह साथ से ग्यारा बज़े तक खोलने की व्यवस्ता रहेगी जारी साधियों में भी मेमानों की संख्या गटा कर की गई है 31 पर्देश में जारी रहेगा बसों का संचालन पचास फिस्ती यात्रियों के साथ ही चल सकेंगी बसें एक से दूसरे जिले में मेडिकल या विशेश करन पर ही जा सकेंगी नी जीवानों में भी ते जगे से पचास फिस्ती लोग ही कर सकेंगे सफर दो फिर बारा बजे बाद गुमते पाए जाने पर होगी आर्टी पीसियार टेस्ट समन्दीत व्यक्ति को पंदरा दिन के लिए किया जा सकता है क्वारंटाइन आज से परदेश में शुरू होगी मुख्यमंत्री चिरंजीवी विमा स्वास्ते योजना मुख्यमंत्रियासोगेलोत करेंगे लॉँच मुख्यमंत्रियासोगेलोत ने ट्विट कर दी जानकारी मुख्यमंत्री चिरंजीवी विमा योजना में रेजिस्टेशन करवाने की अंतिम्तिति को भी 31 म데ANT तक बड़ा दिया गया है इस योजना में 30 अपरेल तक रेजिस्टेशन करवाने वाले परिवार का लाब 1 मई 2021 से सुरू होगा वहीं 1 मई से 31 मई के मद रेजिस्टेशन करवाने वाले परिवार को लाब रेजिस्टेशन की दिनांग से मिलेगा एक जुन से 31 जुलाई के मद्दी रेजिस्टेशन करवाने वाले परिवार कोलाब 1 अगस 2021 से मिलेगा साथ इमुक्य मंत्री ने अपना मोबाइल अपना डोक्टर ई संजीवनी मोबाइल एप निशुल क स्वास्ते चिकिचा सेवा एप से भी करवाया आउगत कोरोना बेट परदेश में पिछले 24 गंटे में 17,155 संकरमित और मिले 155 की हुई मोथ 10,034 मरीज हुए हैं स्वस्थ अब तक 4,17,277 लोग हो चुके हैं रिकवर राजस्तान में कोरोना गाउं तक पहुँच गया है यहां 40,50 तक नए मरीज गाउं से आ रहे हैं नागोर जिले में कल मिले 226 नए केस दो लोगों ने गवई अपनी कोरोना से जान जिले में अब तक 1399 केस हैं सक्रिए परदेश के 11 जिला मुक्यालों पर आज से सुरू होगा वेक्सिनेशन 45 वर्ष से कम आई वर्ष के लोगों को होगा किया जाएगा वेक्सिनेशन जिकित चैवं स्वास्ते मंत्री डॉक्टर रगु सर्मा ने बताया कि सीरम इंस्टिटूट ने राजस्तान को फिलाल 3 ने बताये कि अभी जेपूर, जोदपूर, अजमेर, विकाने, रुदेपूर, अलवर, धोलपूर, विलवाडा, कोटा, सिकर और पाली जिलों को इसमें सामिल किया गया है उन्होंने का कि सीरम इंस्टिटूट से आने वाले दिनों में जब आदिक डोज ब्राप्त होंगी तब सभी जगों पर वेक्सिनेशन आरंब किया जाएगा। कोरोना से भी थे समकर्मित। 2450 तता असा सेयोगनी का वेतन 2700 से बढ़ा कर 2970 रुपे किया गया। गावों में फिर लोट आया है सेनिटाइजर चिड़काओ का दोर जिले की भादवा ग्राम पंचायत में सुकरवार को सरपंच सोनु आंचरा वे ग्राम विकास अधिकारी छोटे लाल मीना के निर्देशन में पंचायत परशासन की ओर से कस्वे में सड़कों, गलियों, मह अलों विसारवजनिक इस्तानों पर हाइफो क्लोराइड का चिड़काओ कराया गया, साथ ही उन्होंने लोगों को जागरूप लेते वे घरों में रहने की अपील रियाबड़ी उपखंड के ग्राम पंचायत सताना के लाके आईटे के अंदर में कोर कमेटी की समिक्षा बेटक वी संपन, बेटक में पीई यो रूगाराम राड ने कोर कमेटी के सदेशियों के साथ कोरोना के बढ़ते परभाव को रोकताम के लिए किये जा रहे परियास की सूची तैयार करने एवं डोर टू डोर सर्वे तताराज सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन के अनुसार पालना करवाने के लिए दिया गया जोर पिछले दो दिनों से नागोर जिले के मौसम का मिजास दिख रहा है बदलता कल जिले के परबसर मकरणा कुचामन सहीत आसपास के शेत्रों में साइंच चार बजें के आसपास आचानक मौसम में बदला हुआ और तेज गरजन के साथ खलकी बारिस हुई अंधी वे बारिस के दोर देर राद तक रहे जारी वहीं जिला मौक्याले के आसपास के शेत्रों में भी देर साम हुई हल की बुंदा बंदी ये थी आज क्यांकी नागोर हेडलाइन्स इसी तरह की हेडलाइन्स लेकर हम आपकी मीच में रोज उपस्तित होते रहेंगे देश एबं परदेश की खबरों के लिए हो सकता आपके पास खूप सारे अच्छे ऑप्शन भी होंगे और नागोर के लिए भी खूप सारे ऑप्शन है लेकिन हमारा प्रियास है कि नागोर जिले की गाउन ठानी से जुड़ी हैडलाइन्स को हम एक अच्छी पेस्कस के ज पत्रकारिता का शोक रखने वाले या पत्रकारिता से जुड़े ऐसे रियक्तियों की जो न्यूस 21 राजस्तान में एक मजबूत इस्तम बनकर नागोर जिले को खबरों के मामले में अत्म निर्बर बनाने के हमारे इस वपन को साकार करें यह दि आपको सक्षियत हैं या ऐस सक्षियत को जानते हैं जिनको हमसे जुड़ना चाहिए तो उन तक की खबर जरूर पहुंचाएं यह था आजकांक इसी तरह क्यांक लेकर हम आपकी बीच में रोज उपस्तित होंगे तब तक के लिए दीजी इजाजत नमस्कार